हेलो स्टूडेंट्स, अभी तक हम पढ़ चुके हैं पॉलिनोमियल क्या होते हैं, इनके ज़ीरोज़ कैसे फाइंड आउट करते हैं, ज़ीरोज़ क्या होते हैं, और फिर हमने फैक्टराइजेशन और स्क्वायर आइडेंटिटीज़ के बारे में पढ़ा था। आज हम डिस्कस करेंगे क्यूबिक आइडेंटिटीज़। जैसे कि हम सबसे पहले फर्स्ट लेते हैं ए प्लस बी अगर होल क्यूब है तो ये होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B. अगर आपको इसको वेरीफाई करना हो तो क्या क्यूब है तो क्या होगा, A plus B into A plus B, three times इसकी मल्टीप्लाई होगी, तो आप इसको सोल्व करके देखना यही चीज़ आएगी। तो हमारी जो फर्स्ट आइडेंटिटी है आज के लिए ये है। नेक्स्ट है ए माइनस बी का होल क्यूब, ये होता है A cube minus B cube minus three A B into A minus B. अब इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली क्या है कि दोनों आइडेंटिटीज़ में क्या डिफरेंस है। देखो ये प्लस था, ये माइनस है, देखो अंदर के भी सारे साइन माइनस के हो गए, बाकी सारी चीज़ें वैसे की वैसे है। तो याद करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको इन आइडेंटिटीज़ को। इसी के बेस पे देखो क्वेश्चन देख लेते हैं, three by two x plus one और हमें निकालना है इसका होल क्यूब। तो यहाँ पे हमें आइडेंटिटी कौन सी लगानी पड़ेगी, ए प्लस बी का होल क्यूब। ये हमारा जो है ये ए हो गया और ये वाली चीज़ जो बी हो गई, ये वाला हिस्सा ए हो गया और ये वाला हिस्सा बी हो गया। तो क्या होता है ए क्यूब, सबसे पहले आएगा ए क्यूब यानी कि three by two x, A की जगह क्या है थ्री बाई टू एक्स उसका क्यूब, प्लस बी की जगह क्या है वन, वन का cube, plus three into A B, यहाँ पे देखो ए बी है तो ए की जगह क्या है थ्री बाई टू एक्स और बी की जगह क्या है one into A plus B three by two x plus one. अब इसमें क्यूब है, अगर थ्री का क्यूब करेंगे तो आएगा ट्वेंटी सेवन, टू का क्यूब करेंगे तो आएगा एट और एक्स का क्यूब करेंगे तो एक्स क्यूब, वन का क्यूब वन, यहाँ पे आ गया थ्री थ्री ज़ा नाइन बाई टू एक्स और यहाँ पे अंदर रह गया three by two x plus one. अब इसको आगे इस ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं, प्लस वन मल्टीप्लाई हो जाएगी, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, टू टू ज़ा फोर और एक्स और एक्स की मल्टीप्लाई एक्स स्क्वेयर प्लस वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे नाइन बाई टू एक्स की तो सेम आ जाएगा। ये हमारा आंसर आ गया। अब जो हमने ये आइडेंटिटी पढ़ी है पहले वाली, इसको देखो अगर हम ये वाला थोड़ा सा और एक्सपेंड कर दें, आपको ये तो लर्न हो ही गया। अब ए क्यूब इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं बी क्यूब प्लस अगर हम इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो क्या आएगा three A square B plus three A B square. Same इस केस में अगर हम इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो A cube minus B cube minus three A square B और माइनस और माइनस जब मल्टीप्लाई होगा तो ये प्लस हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वेयर। तो ये चीज़ इसी से बन के आई है, कोई एक्स्ट्रा लर्न करने की ज़रूरत नहीं है और आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करेंगे सब कुछ इजी हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ के ज़रूर ध्यान रखें कि जब भी आप क्वेश्चन करें आइडेंटिटी ज़रूर लिखें। जो भी आइडेंटिटी आपको उस क्वेश्चन में यूज़ करनी है उस आइडेंटिटी को वहाँ पे ज़रूर एक बार लिखें, इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आप क्वेश्चन करने में ईजी महसूस करेंगे। ये क्वेश्चन में हमें जो आइडेंटिटी लगानी है वो लगानी है ए माइनस बी का क्यूब, तो हम अपनी आइडेंटिटी लिख लेते हैं। ये होती है A cube minus B cube minus three A B into A minus B, या अगर दूसरी तरीके से लिखना चाहे तो A cube minus B cube minus three A square B और minus minus plus three A B square. तो ये था ए माइनस बी का होल क्यूब, और लेकिन हमें किसका क्यूब निकालना है, two A minus three B का होल क्यूब निकालना है। ए की जगह तो ये है टू ए और बी की जगह है थ्री बी। बस यही वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करते चले जाएंगे अपनी आइडेंटिटी में। ए की जगह क्या था, टू ए, तो टू ए का क्यूब। नेक्स्ट क्या है, बी की जगह थ्री बी, तो थ्री बी का cube minus three into A square, A square यानी टू ए इसका स्क्वेयर, और उसके बाद बी, तो थ्री बी, बी की जगह क्या है थ्री बी, उसके बाद plus sign three into A, A की जगह क्या है टू ए यहाँ पे, और बी की जगह क्या है थ्री बी उसका स्क्वायर। हमने ये वाली चीज़ें लगा दी सारी की सारी, ये वाली आइडेंटिटी हमने यूज़ कर ली। तो अब अगर हम टू का क्यूब करेंगे तो आएगा एट ए क्यूब, ये आ जाएगा ट्वेंटी सेवन बी क्यूब। इसको सोल्व करेंगे तो टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, और ये हो जाएगा thirty six minus thirty six A square B. इसको सोल्व करेंगे तो आ गया fifty four A B square, और ये हमारा सॉल्यूशन आ गया। तो इस क्वेश्चन में हमें आसान बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें हंड्रेड प्लस टू और उसका क्यूब कर देंगे। देखो हंड्रेड टू का क्यूब कंप्लीट निकालेंगे तो हमें हंड्रेड टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, लेकिन अगर हंड्रेड का क्यूब निकालना हो तो बहुत आसान है, और टू का क्यूब निकालना हो तो वो भी सभी को पता है। तो हम इसको इस तरीके से इसके टुकड़े कर लेते हैं, और यहाँ पे अब आइडेंटिटी जो लगेगी वो लगेगी ए प्लस बी का क्यूब, क्यूब वो क्या होती है A cube plus B cube plus three A B into A plus B. बस इसमें हमने वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देनी है। ये था हंड्रेड प्लस टू और उसका क्यूब, ये होता है हंड्रेड का क्यूब, ए की जगह हंड्रेड है हंड्रेड क्यूब प्लस बी की जगह टू है two cube plus three into A, A की जगह हंड्रेड और बी की जगह टू और ए प्लस बी यानी कि हंड्रेड प्लस टू।
अब यहाँ से आ गया टेन लाख, ये आ गया एट और ये आ गया सिक्स हंड्रेड और यहाँ से इन दोनों को ऐड करेंगे तो आ गया हंड्रेड टू। जब इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ten lakh sixty one thousand two hundred eight हमारा आंसर आ जाएगा। पहले वाले क्वेश्चन की तरह इसको भी करते हैं। इसमें हम क्या कर सकते हैं, थाउजेंड माइनस टू और इसका क्यूब। अब ये आपके लिए एक्सरसाइज है, हमें यहाँ पे आइडेंटिटी लगानी पड़ेगी ए माइनस बी का क्यूब वाली, क्योंकि यहाँ पे ए माइनस बी नज़र आ रहा है, तो वो क्या होती है a cube minus b cube minus three a b into a minus b. Hint मैं दे देता हूँ, देखो ये था क्या थाउजेंड माइनस टू इसका क्यूब। अब ए की जगह तो थाउजेंड है और बी की जगह जो है वो टू है। अब आप इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे और फाइंड आउट करेंगे और हमें कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देंगे। इस क्वेश्चन में हमें फैक्टराइज करना है इस कंप्लीट को। अब देखो ये कुछ क्यूब टाइप नज़र आ रहा है, ये भी कुछ क्यूब टाइप नज़र आ रहा है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, टू ए का क्यूब हम लिख सकते हैं। इसको क्या लिख सकते हैं, बी का क्यूब ऑलरेडी है ही। तो अब इसके बाद जो ये ट्वेल्व ए स्क्वेयर बी है, अब देखो उसमें इसकी और इसकी मल्टीप्लाई अगर हम करेंगे और हमारा देखो क्यूब वाला फॉर्मूला क्या होता था कि a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, ये अगर है तो ये होता है ए प्लस बी का होल क्यूब। ये चीज़ होती है, ये हमने अभी पहले पढ़ा है। तो वही चीज़ हम यहाँ पे देखो, इसके बाद हमारा जो टर्म आएगी वो थ्री के टाइप की आएगी। तो थ्री अगर हम कर देंगे तो क्या बचा, four a square. Four a square अगर है तो फोर ए स्क्वेयर को हम टू ए का स्क्वेयर भी लिख सकते हैं। हम क्यों कर रहे हैं इसको टू ए, क्योंकि हमारे पास ये चीज़ जो दी हुई है इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम उसको डिवाइड मतलब उसके फैक्टर बना देंगे। उसके बाद बी, बी की जगह बी है ही, प्लस यहाँ पे थ्री ए बी स्क्वेयर होना चाहिए, ए की जगह क्या है टू ए और बी की जगह क्या है बी और उसका स्क्वायर। देखो अब ये चीज़ और ये चीज़ बराबर है या नहीं है, अगर बराबर नहीं है तो फिर हमें कुछ और मेथड यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन अगर सेम चीज़ है तो वही देखो टू का स्क्वायर करेंगे फोर आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व ए स्क्वायर बी आ गया। यहाँ पे थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स ए बी स्क्वायर, तो वही चीज़ है, तो उसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो अब हम क्या कहेंगे कि ए की जगह तो हमारे पास टू ए है और बी की जगह बी है, तो ये इस तरह का अगर हमारे पास आ जाता है तो वो तो उसका होल क्यूब होता है, टू ए प्लस बी का ये होल क्यूब होगा। अगर ये क्वेश्चन ऐसे दिया हुआ था eight a cube minus b cube minus twelve a square b और प्लस सिक्स ए बी स्क्वेयर ऐसे होता, तो अब इसके फैक्टर वही बनते हैं, ये तो टू ए का क्यूब हो गया, ये बी का क्यूब हो गया, इसको हम क्या लिख सकते थे, माइनस थ्री इंटू ए का स्क्वेयर यानी टू ए का square into b plus three into ए की जगह टू ए हो गया और बी की जगह बी है ही उसका स्क्वायर। तो अब देखो यहाँ पे ये वाला कौन सी आइडेंटिटी जैसा लग रहा है, ये लग रहा है ए माइनस बी का होल क्यूब हमने पढ़ा था, वो क्या होता था, A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. ये इस तरह की फॉर्म में आ गया। तो ये क्या होता है, ए माइनस बी, ए की जगह यहाँ पे क्या है टू ए, तो टू ए और बी की जगह यहाँ पे बी है ही, टू ए माइनस बी का होल क्यूब। ये हमने इसको भी फैक्टराइज कर दिया। इस क्वेश्चन में भी अगर हम देखते हैं तो ये हमें क्यूब पूरा नज़र आ रहा है, ये भी पूरा क्यूब नज़र आ रहा है। ये किसका नज़र आया था, ये थ्री पी का होल क्यूब नज़र आ रहा है। और अगर 216 की बात करें तो ये सिक्स का क्यूब है, बीच में माइनस का साइन है, तो ये इसका क्यूब हो गया। उसके बाद क्या होता था, थ्री, देखो ये माइनस अगर है तो सिंपल सी बात है ये माइनस वाला फॉर्मूला आएगा, यानी कि ए माइनस बी का जो अगर क्यूब होता था वो है A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. देखो ये माइनस का है, ये प्लस का है, कुछ यही फॉर्म नज़र आ रही है। तो अब ये वाला भी चीज़ ऐसे होनी चाहिए, थ्री ए स्क्वायर, ए की जगह क्या है थ्री पी इसका स्क्वायर इंटू बी, बी की जगह क्या है one by six, one by six. अब अगर मैं इसको सोल्व करता हूँ, यानी कि थ्री इंटू थ्री पी का स्क्वायर क्या हो गया, नाइन पी स्क्वायर हो गया, इंटू वन अपॉन सिक्स हो गया, थ्री टू जा सिक्स, ये आ गया nine by two P square, यही चीज़ है। इसके बाद क्या आएगा, थ्री ए बी स्क्वायर। अब ए की जगह थ्री इंटू ए की जगह क्या है थ्री पी, और बी स्क्वायर की जगह क्या है यानी वन बाई सिक्स का स्क्वायर। अगर यहाँ से हम देखते हैं तो थ्री थ्री जा हो गया नाइन, और इधर हो गया P into one by six का क्या लिख सकते हैं one upon thirty six, nine four जा थर्टी सिक्स, और ये आ गया one by four P, same चीज़ आ गई। अब देखो ये वाली आइडेंटिटी यहाँ पे लग गई क्योंकि ये सेम इसी फॉर्म में आ गया, इस फॉर्म में आ गया तो उससे क्या आएगा ए माइनस बी का होल क्यूब। तो ए की जगह क्या है थ्री पी और बी की जगह क्या है वन बाई सिक्स, तो इसका होल क्यूब। ये हमारा सोल्यूशन आ गया। इस क्वेश्चन में हमें वेरीफाई करना है कि एक्स क्यूब वाई क्यूब जो है वो x plus y into x square minus x y plus y square के इक्वल है। तो हम यहाँ पे ये राइट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड को लेके चलते हैं, ये हमारे पास है एक्स प्लस वाई। अगर राइट हैंड को सोल्व करते करते हम ये चीज़ ले आए यानी कि लेफ्ट हैंड साइड ले आए तो हमारा प्रूव हो गया। तो हम वही काम करने वाले हैं प्लस वाई स्क्वायर। अब देखो x की मल्टीप्लाई पहले इस पूरे के साथ होगी, फिर y की मल्टीप्लाई इस पूरे के साथ होगी। तो x की मल्टीप्लाई होगी तो x cube minus x square y, और x की इसके साथ होगी तो एक्स वाई स्क्वायर। अब y की मल्टीप्लाई जब इसके साथ होगी तो एक्स स्क्वायर वाई, अब प्लस की है तो प्लस का आएगा एक्स स्क्वायर वाई, प्लस का माइनस की मल्टीप्लाई माइनस आएगी तो एक्स वाई स्क्वायर, और y की वाई स्क्वायर के साथ वाई क्यूब। अब देखो ये x ये एक्स वाई स्क्वायर प्लस का है और ये एक्स वाई स्क्वायर माइनस का है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। ये एक्स स्क्वायर वाई ये माइनस का और ये एक्स स्क्वायर वाई ये प्लस का, ये भी दोनों कैंसिल हो जाएंगे। बचा क्या, x cube plus y cube. और यही चीज़ क्या थी, ये हमारी लेफ्ट हैंड साइड थी, ये लेफ्ट हैंड साइड में यही चीज़ दी हुई है, तो हमने इसको प्रूव कर दिया है। लेकिन एक चीज़ ध्यान देना कि इसको हम एज ए आइडेंटिटी भी यूज़ करेंगे। हमारे पास ये आइडेंटिटी बन गई a cube plus b cube जो होता है वो होता है a plus b into a square minus a b plus b square. यह आइडेंटिटी हमें लर्न करनी है। सेम इसी तरीके से दूसरी आइडेंटिटी हमारी होगी a cube minus b cube, उसमें आएगा a minus b into a square plus a b plus b square. Next identity हमारी ये है और इस ये दोनों आइडेंटिटी आपको लर्न रखनी है। अब आप लोगों को वेरीफाई करना है कि x cube minus y cube जो है वो होता है x minus y into x square plus x y plus y square. ये वेरीफाई करना है सेम जैसे हमने ऊपर किया है। इस क्वेश्चन में हमें फैक्टराइज करना है। हम यहाँ पे वही आइडेंटिटी दिखाई दे रही है कि a cube plus b cube होता है a plus b into a square minus a b plus b square. तो यहाँ पे इसका हम कैसे लिख सकते हैं, थ्री वाई का क्यूब लिख सकते हैं। इसको हम क्या कर सकते हैं, फाइव जेड का क्यूब लिख सकते हैं। अब ए की जगह तो है थ्री वाई और बी की जगह है फाइव जेड। अब ए प्लस बी यानी कि three y plus five z into a square, a की जगह थ्री वाई है, इसका स्क्वायर, मैं यहाँ पे बड़ी ब्रैकेट लगा देता हूँ, ये ए स्क्वायर हो गया माइनस ए बी, ए की जगह थ्री वाई, बी की जगह five z, a into b हो गया, plus next b square, b की जगह फाइव जेड है, फाइव जेड का स्क्वायर, ये आ गया three y plus five z, ये तो पहले ही था, ये आ गया नाइन वाई स्क्वायर, यहाँ से आ गया फिफ्टीन वाई जेड और यहाँ से आ गया ट्वेंटी फाइव जेड स्क्वायर, और ये हमारा सॉल्यूशन हो गया। इसी तरीके से sixty four m cube minus three forty three n cube को अगर हमें फैक्टराइज करना है तो ये किसका क्यूब नज़र आ रहा है, ये फोर एम का क्यूब नज़र आ रहा है। फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर और एम का क्यूब एम क्यूब हो जाएगा। माइनस सेवन एन का क्यूब हमें ये नज़र आ रहा है। अब वही हमने आइडेंटिटी लगा दी, उसमें क्या है कि a cube minus b cube जो होता है वो a minus b into a square plus a b plus b square.
तो यहाँ पे a माइनस बी था पहले, तो a की जगह तो है फोर एम और b की जगह है फोर एन, तो four m minus seven n पहला काम हो गया। नेक्स्ट है क्या, ए स्क्वेयर यानी ए की जगह क्या है फोर एम, इसका स्क्वेयर, फिर इन दोनों की multiply plus a into b four m into seven n, उसके बाद plus b square, b square की जगह सेवन एन, इसका स्क्वेयर। यहाँ से आ गया four m minus seven n, इसको सोल्व करेंगे तो आ गया सिक्सटीन एम स्क्वेयर, यहाँ से आ गया ट्वेंटी एट एम एन, यहाँ से आ गया फोर्टी नाइन एन स्क्वेयर, और ये हमने इसको भी फैक्टराइज कर दिया। अब हमें इसे वेरीफाई करना है। X cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z and minus z x. तो हम इसमें भी राइट हैंड साइड लेके चलते हैं, वो है हमारी x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. तो अब x की मल्टीप्लाई पहले सबके साथ होगी, फिर y की मल्टीप्लाई इन सबके साथ होगी, फिर z की मल्टीप्लाई। तो x cube plus x y square plus z square x, आगे आएगा माइनस प्लस की माइनस आएगी, minus x square y minus x y z, और उसके बाद आ जाएगा माइनस जेड एक्स स्क्वेयर। अब y का नंबर आ गया, अब y से मल्टीप्लाई करेंगे, मैं नेक्स्ट रो में लिख रहा हूँ, तो क्या आएगा x square y plus y cube plus y z square minus x y square minus y square z minus, अगर इसके साथ करेंगे तो एक्स वाई जेड आ जाएगी। देखो मैं उसी फॉर्म में क्यों लिख रहा हूँ, देखो इसमें जेड एक्स वाई भी लिख सकते थे, एक्स वाई जेड भी लिख सकते थे, तो हम उसी फॉर्म में क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी पहले भी उसी फॉर्म में है, तो आसान होगा। नेक्स्ट है हमें जेड की मल्टीप्लाई करनी है। अब क्या आएगा, Z x square plus y square z plus z cube minus x y z minus y z square minus z square x. अब एक्स स्क्वेयर वाई जो है, यहाँ पे देखो एक्स स्क्वेयर वाई प्लस का नज़र आ रहा है, यहाँ एक्स स्क्वेयर वाई माइनस का नज़र आ रहा है, तो ये हो गया कैंसिल। यहाँ पे जेड स्क्वेयर एक्स हमें प्लस का नज़र आ रहा है, यहाँ पे माइनस का नज़र आ रहा है, तो ये भी हो जाएगा जीरो। ऐसे ही minus z x square minus का है यहाँ पे, और ये प्लस में भी है कहीं ना कहीं, ये रहा।
तो ये भी चीज़ कैंसिल हो जाएगी, प्लस और माइनस जीरो हो जाएंगे। वाई जेड स्क्वायर यहाँ प्लस का है, ये माइनस का है, तो ये भी जीरो हो जाएगा। ऐसे ही ये एक्स वाई स्क्वायर ये यहाँ पे माइनस का है और एक्स वाई स्क्वायर यहाँ पे प्लस का है, वाई स्क्वायर जेड प्लस का है, ये माइनस का है। तो देखो अब यहाँ पे क्या बचा, एक्स क्यूब बचा, उसके बाद एक्स वाई जेड बचा माइनस एक्स वाई जेड, उसके बाद वाई क्यूब बचा, उसके बाद आगे बढ़ते हैं फिर माइनस एक्स वाई जेड, उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो जेड क्यूब बचा, उसके बाद माइनस एक्स वाई जेड। अब देखो x cube plus y cube plus z cube और x minus x y z minus x y z minus x y z क्या हो गया, minus three x y z. ये एक फिर आइडेंटिटी बन गई है कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, ये होता है a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. ये हमारी आइडेंटिटी है जो हमें लर्न रखनी है। अब इस आइडेंटिटी में अगर हम ध्यान दें कि अगर कोई कहे कि a plus b plus c अगर जीरो है, इफ अगर आपको बोला जाए अगर a plus b plus c zero है, यानी कि ये वाली चीज़ जीरो है, तो जब जीरो की मल्टीप्लाई किसी के साथ होगी तो ये पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा। उस केस में क्या होगा, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, ये तो इस तरफ का ऐसे ही ऐसे रहेगा, और जो ये था ये पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, क्योंकि जीरो की मल्टीप्लाई किसी के साथ होगी तो जीरो आएगी। और हमने क्या बोला कि यदि जो a plus b plus c zero है उस केस में ये चीज़ जीरो हो जाएगी। तो अब हम क्या करेंगे, a cube plus b cube plus c cube को एक तरफ रखेंगे, ए बी सी वाली टर्म को उधर लेके चले जाएंगे, ये हो जाएगी उधर जाके प्लस की, तो plus three a b c. ये आपको ये भी लर्न रखनी है, लेकिन इसके साथ कंडीशन क्या है, if a plus b plus c is equal to zero, उस केस में ये फॉर्मूला बनेगा। ये कुछ अलग नहीं है, इसी से ड्राइव होके आया है। अगर याद ना रहे तो आप वहीं पे एक बार इसको लिख के इसको आपको अंदाज़ा लग जाएगा, जीरो हो गया, ए बी सी उधर जाएगा तो थ्री ए बी सी उधर जाके प्लस का हो जाएगा। तो सिंपल एक आइडेंटिटी यहाँ से ये हो गई, ये ये हो गई। अब इसी आइडेंटिटी को मैं फिर से लेता हूँ, ये थी a cube plus b cube plus c cube minus three a b c is equal to a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a.
अब अगर मैं a plus b plus c इसको टू से मल्टीप्लाई कर दूं अंदर में सारा, यानी कि two a square plus two b square plus two c square minus two a b minus two b c minus two c a. अगर मैंने पूरा मल्टीप्लाई किया है तो मुझे डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो मैंने टू से डिवाइड कर दिया। अब देखो अगर हमने मल्टीप्लाई भी किया उसी से डिवाइड भी किया तो उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ से टू आएगा कॉमन कट जाएगा तो सेम हमारी पहले वाली यही चीज़ आ जाएगी, तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन ये हमने क्यों किया अभी मैं आपको एक्सप्लेन करके दिखा देता हूँ। देखो ये हो गया half a plus b plus c, यहाँ से अगर मैं इसको लिख दूँ a square plus a square, इसको लिख देता हूँ b square plus b square plus c square plus c square minus two a b minus two b c minus two c a, ये बाकी जैसे थे वैसे ही हमने लिख दिए। इसको हम थोड़ा अपने हिसाब से अरेंज कर लेते हैं। One by two a plus b plus c, देखो ये ए स्क्वायर नज़र आ रहा है, ये बी स्क्वायर नज़र आ रहा है, माइनस टू ए बी। अगर इनको देखते हैं तो ये कोई हमें आइडेंटिटी नज़र आ रही है। लास्ट में हमने पढ़ा था कि ये तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर है। अब नेक्स्ट में अगर मैं माइनस टू बी सी को देखता हूँ, सी स्क्वायर इसके साथ लेता हूँ और बी स्क्वायर इसके साथ लेता हूँ, यानी b square minus two b c और प्लस सी स्क्वायर, अगर ये वाला मैं देखता हूँ तो यहाँ से बन गया बी माइनस सी का होल स्क्वायर। अब थर्ड है कि minus two a c minus two c a है तो सी स्क्वायर और ए स्क्वायर, तो c square minus two c a plus a square, ये क्या होता है, ये होता है सी माइनस ए का होल स्क्वायर। तो अब हमारे पास a cube plus b cube plus c cube minus three a b c क्या आ गया, half of a plus b plus c into a minus b का square plus b minus b whole square plus c minus a whole square. ये हमारे पास एक आइडेंटिटी और उसी से बन के आ गई। इसमें हमें सोल्व करना है, ये क्यूब है प्लस ये क्यूब प्लस ये क्यूब, यानी a cube plus b cube plus c cube type हमें ये नज़र आ रहा है। अब एक कंडीशन थी कि अगर a plus b plus c अगर हमारा जीरो होता है तो हमें पता है कि a cube plus b cube plus c cube जो है वो थ्री ए बी सी के इक्वल आता है, ये अभी हमने पढ़ा था। तो अब देखो a plus b plus c को एक बार आप चेक कर लीजिए, यानी a plus b plus c हमें चेक करना है तो हम 28 माइनस फिफ्टीन, बी की जगह क्या है माइनस फिफ्टीन, इसकी जगह है माइनस थर्टीन, ये क्या आ गया माइनस ट्वेंटी एट और प्लस ट्वेंटी एट, ये आ गया जीरो। यानी इस केस में a plus b plus c zero है तो हमें पता है कि a cube plus b cube plus c cube जो है वो थ्री ए बी सी के इक्वल आएगा, यानी twenty eight cube plus minus fifteen cube plus minus thirteen cube. ये किसके इक्वल आएगा? थ्री इंटू ए की जगह ट्वेंटी एट, बी की जगह माइनस फिफ्टीन और सी की जगह है माइनस थर्टीन, और ये हमारा आ गया सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड एट्टी। अच्छा, एक ध्यान देने वाली बात और है, इसी क्वेश्चन से हम करते हैं कि जैसे ट्वेंटी एट क्यूब माइनस फिफ्टीन का क्यूब, इसको मैं एक बार थोड़ा सा डिफरेंट ढंग से लिख देता हूँ, fifteen cube minus thirteen cube, अगर ऐसे लिखा हुआ होता तो हम क्या करते? देखो क्यूब है, क्यूब है तो twenty eight cube plus minus fifteen का क्यूब, माइनस का अगर ओड पावर होती है तो वो माइनस ही रहता है, तो ये माइनस बन जाएगा। तो इसको मैं ऐसे लिखूंगा तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो अगर इस तरीके से भी दिया हुआ हो तो सिंपल आपको उस केस में a plus B plus C को एक बार चेक कर लेना है, क्योंकि उसको अगर करेंगे ढंग से तो हम उसको ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि क्यूब में जो साइन है वही साइन आएगा। जैसे माइनस का है तो माइनस आएगा, माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई माइनस फिफ्टीन क्यूब ही आएगा। तो इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान देना। आज का वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। हमारा लगभग पॉलिनोमियल फिनिश हो गया है। अगर इसके अलावा भी कुछ बाकी हुआ तो वो भी हम कवर कराएंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कुछ बचा है। अगर आप लोगों को लगता है कि इसमें अभी कुछ ऐसा है जो हमने कवर नहीं कराया है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम उस टॉपिक को भी कवर करा देंगे। और यदि आप लोगों के कोई डाउट हैं, मुझे पता है कि जब आप लोग प्रैक्टिस करते हैं तो doubts तो आएंगे ही आएंगे। अब doubts कहाँ पे सोल्व होंगे, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हुए हैं। हमारे पास डाउट पूछने के तीन तरीके हैं। आप हमारी website का यूज़ कर सकते हैं, आप हमारे Whatsapp नंबर का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप सीधा वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और आपको उसका सॉल्यूशन जल्द से जल्द प्रोवाइड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट चीज़ मैं आपको एक और क्लियर कर देता हूँ कि जो चीज़ हम जिस फ्लो में चल रहे हैं कि जैसे कि आज हमने ये कराया, फिर ये कराया, फिर ये कराया, आपको हर चीज़ की अगर अपडेट चाहिए तो आप हमारे फेसबुक पेज पे विजिट कर सकते हैं। सारे इंपॉर्टेंट लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ें। Thank you for watching the video.